नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत है। व्यंग, जब कभी भी व्यंग की बात आती है तो कुछ नाम अनायास ही हमारे सामने आ जाते हैं, जैसे परसाई जी, शरद जोशी जी। तो हमने परसाई जी पे तो काफी कहानियां पढ़ी, व्यंग पढ़े। शरद जोशी पे भी वैसे अगर आप मेरे कुछ पुराने वीडियोस देखेंगे तो उसमें मैंने इनकी लघु कथाओं पर एक सीरीज बनाई है। तो हम शरद जोशी जी की भी कुछ व्यंग कथाओं को पढ़ते हैं। तो इस वीडियो में हम उसकी शुरुआत करते हैं। तो यहां जो हम व्यंग पढ़ेंगे उसका नाम है रेल यात्रा। आइए शुरू करते हैं। रेल विभाग के मंत्री कहते हैं कि भारतीय रेलें तेजी से प्रगति कर रही हैं। ठीक कहते हैं, रेलें हमेशा प्रगति ही करती हैं। वे बंबई से प्रगति करती हुई दिल्ली तक चली जाती हैं, वहां से प्रगति करती हुई बंबई तक आ जाती हैं। ये दूसरी बात है कि वे बीच में कहीं भी रुक जाती हैं और लेट पहुंचती हैं। अब देखिए ना, प्रगति की राह में रोड़े कहां नहीं आते। कांग्रेस के रास्ते में आते हैं, देश के रास्ते में आते हैं। तो ये तो बेचारी रेल है। आप रेल की प्रगति देखना चाहते हैं तो किसी डिब्बे में घुस जाइए। बिना गहराई में घुसे आप सच्चाई को महसूस नहीं कर सकते। हमारे यहां कहा जाता है, ईश्वर आपकी यात्रा सफल करे। आप पूछ सकते हैं कि इस छोटी सी रोजमर्रा की बात में ईश्वर को क्यों घसीटा जाता है? पर जरा सोचिए, रेल की यात्रा में ईश्वर के सिवाय आपका है कौन? एक वही तो है जिसका नाम लेकर आप भीड़ में जगह बनाते हैं। भारतीय रेलों में तो ये है, आत्मा सो परमात्मा और परमात्मा सो आत्मा। अगर ईश्वर आपके साथ है, टिकट आपके हाथ है, पास में सामान कम और जेब में पैसा ज्यादा है, तो आप मंजिल तक पहुंच जाएंगे, फिर चाहे बर्थ मिले या न मिले। अरे भारतीय रेलों का काम तो कर्म करना है, फल की चिंता वो नहीं करती। रेलों का काम एक जगह से दूसरी जगह जाना है। यात्री की जो भी दशा हो, जिंदा रहे या मुर्दा, भारतीय रेलों का काम उसे पहुंचा देना भर है। अरे जिसे जाना है वो तो जाएगा, बर्थ पर लेटकर जाएगा, पैर पसार कर जाएगा। जिसमें मनोबल है, आत्मबल, शारीरिक बल और दूसरे किस्म के बल हैं, उसे यात्रा करने से कोई नहीं रोक सकता। वे जो शराफत और अनिर्णय के मारे होते हैं, वे क्यू में खड़े रहते हैं, वेटिंग लिस्ट में पड़े रहते हैं। ट्रेन स्टार्ट हो जाती है और वे सामान लिए दरवाजे के पास खड़े रहते हैं। भारतीय रेलें हमें जीवन जीना सिखाती हैं। जो चढ़ गया उसकी जगह, जो बैठ गया उसकी सीट, जो लेट गया उसकी बर्थ। अगर आप ये सब कर सकते हैं तो अपने राज्य के मुख्यमंत्री भी हो सकते हैं। भारतीय रेलें तो साफ कहती हैं, जिसमें दम उसके हम। आत्मबल चाहिए मित्रों।
जब रेलें नहीं चली थीं तो यात्राएँ कितनी कष्टप्रद थीं। आज रेलें चल रही हैं, यात्राएँ फिर भी इतनी कष्टप्रद हैं। यह कितनी खुशी की बात है कि प्रगति के कारण हमने अपना इतिहास नहीं छोड़ा। दुर्दशा तब भी थी, दुर्दशा आज भी है। ये रेलें, ये हवाई जहाज़, ये सब विदेशी हैं। ये ना हमारा चरित्र बदल सकती हैं और ना हमारा भाग्य। भारतीय रेलों ने एक बात सिद्ध कर दी है कि बड़े आराम की मंजिलें छोटे आराम से तय होती हैं और बड़ी पीड़ा के सामने छोटी पीड़ा नगण्य है। अब जैसे आप ससुराल जा रहे हैं, महीने भर पहले आरक्षण करा लिया है, घंटा भर पहले स्टेशन पहुँच गए हैं, बर्थ पर बिस्तर फैला दिया और रेल उस दिशा में दौड़ने लगी जिस दिशा में आपका ससुराल है। ससुराल बड़ा आराम है, आरक्षण छोटा आराम है, बड़े आराम की मंजिल छोटे आराम से तय होती है। इसी तरह बड़ी पीड़ा के सामने छोटी पीड़ा नगण्य है। मानिए आपके बाप मर गए, माफ़ कीजिए, मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, भगवान उनकी लंबी उम्र करे अगर वे पहले ही न मर गए हों तो। हाँ, आप खबर सुनते हैं और अपने गाँव जाने के लिए फ़ौरन रेल में चढ़ जाते हैं। भीड़, धक्का, मुक्का, थुक्का, फजीहत, गाली गलौज, आप सब कुछ सहन करते खड़े रहते हैं। पिताजी जो मर गए हैं, बड़ी पीड़ा के सामने छोटी पीड़ा नगण्य है। मैं एक दूसरा उदाहरण देता हूँ। मानिए एक कुंवारे लड़के को उसका दोस्त कहता है, जिस लड़की से तुम्हारी शादी की बात चल रही है वो होशंगाबाद में अपने मामा के घर आई है, देखना चाहो तो फ़ौरन जाकर देखाओ। आरक्षण का समय नहीं है, कुंवारा लड़का न आओ देखता है न ताओ, रेल के डब्बे में चढ़ जाता है। फिर वही भीड़, धक्का, मुक्का, थुक्का, फजीहत, गाली गलौज, मगर क्या करे, लड़की से शादी जो करनी है, ज़िंदगी भर के लिए मुसीबत जो उठानी है, यानी बड़ी पीड़ा के सामने छोटी पीड़ा नगण्य है। भारतीय रेलें चिंतन के विकास में बड़ा योग देती हैं। प्राचीन मनीषियों ने कहा है कि जीवन की अंतिम यात्रा में मनुष्य खाली हाथ रहता है। क्यों भैया? पृथ्वी से स्वर्ग तक या नरक तक की रेलें चलती हैं, जाने वालों की भीड़ बहुत ज़्यादा है। भारतीय रेलें भी हमें यही तो सिखाती हैं। सामान रख दोगे तो बैठोगे कहाँ, बैठ जाओगे तो सामान कहाँ रखोगे, दोनों कर दोगे तो दूसरा कहाँ बैठेगा, वो बैठ गया तो तुम कहाँ खड़े रहोगे, खड़े हो गए तो सामान कहाँ रहेगा। इसीलिए असली यात्रा वो जो खाली हाथ, टिकट का वज़न उठाना भी जिसे कबूल नहीं। प्राचीन ऋषि मुनियों ने ये स्थिति मरने के बाद बताई है। भारतीय रेलें चाहती हैं कि वो जीते जी ही आ जाए।
चरम स्थिति, परम हल्की अवस्था, खाली हाथ, बिना बिस्तर, मिल जा बेटा अनंत में। सारी रेलों को अंततः ऊपर जाना है। टिकट क्या है? देह धरे को दंड है। बंबई की लोकल ट्रेन में भीड़ से दबे कोने में सिमटे यात्री को जब अपनी देह तक भारी लगने लगती है, वो सोचता है कि ये शरीर न होता, केवल आत्मा होती तो कितने सुख से यात्रा करती। भारतीय रेलें हमें मृत्यु का दर्शन समझाती हैं और अक्सर पटरी से उतरकर उसकी महत्ता का भी अनुभव करा देती हैं। कोई नहीं कह सकता कि रेल में चढ़ने के बाद वो कहाँ उतरेगा, अस्पताल में या शमशान में। लोग रेलों की आलोचना करते हैं। अरे रेल चल रही है और आप उसमें जीवित बैठे हैं, ये अपने में कम उपलब्धि नहीं है। रेल यात्रा करते हुए अक्सर विचारों में डूब जाते हैं। विचारों के अतिरिक्त वहाँ कुछ डूबने को होता भी तो नहीं है। रेल कहीं भी खड़ी हो जाती है, खड़ी है तो बस खड़ी है, जैसे कोई औरत पिया के इंतजार में खड़ी हो। उधर प्लेटफॉर्म पर यात्री खड़े इसका इंतजार कर रहे हैं, ये जंगल में खड़ी पता नहीं किसका इंतजार कर रही है। खिड़की से चेहरा टिकाए हम सोचते रहते हैं। पास बैठा यात्री पूछता है, कहिए भाई साहब, आपका क्या ख्याल है, इस कंट्री का कोई फ्यूचर है कि नहीं? पता नहीं भाई, अभी तो ये सोचिए कि इस ट्रेन का कोई फ्यूचर है कि नहीं। फिर एकाएक रेल का मूड आता है, वो चल पड़ती है। आप हिलते डुलते किसी सुंदर स्त्री का चेहरा देखते चल पड़ते हैं। फिर किसी स्टेशन पे वो सुंदर स्त्री भी उतर जाती है। एकाएक लगता है जैसे सारी रेल खाली हो गई है। मन करता है कि हम भी उतर जाएँ, पर भारतीय रेलों में आदमी अपने टिकट से मजबूर होता है। जिसका जहाँ का टिकट होगा वो वहीं तो उतरेगा। उस सुंदर स्त्री का यहाँ का टिकट था, वो यहाँ उतर गई। हमारा आगे का टिकट है, हम वहाँ उतरेंगे। भारतीय रेलें कहीं न कहीं हमारे मन को छूती हैं, वो मनुष्य को मनुष्य के करीब लाती हैं। एक ऊंघता हुआ यात्री दूसरे ऊंघते हुए यात्री के कंधे पे टिकने लगता है। बताइए, ऐसी निकटता भारतीय रेलों के अतिरिक्त कहाँ देखने को मिलेगी? आधी रात को ऊपर की बर्थ पे लेटा यात्री नीचे की बर्थ पे लेटे हुए इस यात्री से पूछता है, ये कौन सा स्टेशन है? तबीयत होती है कि कहूँ, अबे चुपचाप सो, क्यों डिस्टर्ब करता है? मगर नहीं, वो भारतीय रेल का यात्री है और भारत भूमि पर यात्रा कर रहा है। वो जानना चाहता है कि इस समय एक भारतीय रेल ने कहाँ तक प्रगति कर ली है।
आधी रात के घुप अंधेरे में मैं भारत भूमि को पहचानने का प्रयत्न करता हूँ। पता नहीं किस अनजाने स्टेशन के अनजाने सिग्नल पर भाग्य की रेल रुकी पड़ी है। ऊपर की बर्थ वाला अपने प्रश्न को दोहराता है, मैं अपनी खामोशी को दोहराता हूँ। भारतीय रेलें हमें सहिष्णु बनाती हैं, उत्तेजना के क्षणों में शांत रहना सिखाती हैं। मनुष्य की यही प्रगति है। भारतीय रेलें आगे बढ़ रही हैं, भारतीय मनुष्य आगे बढ़ रहा है। आपने भारतीय मनुष्य को भारतीय रेल के पीछे भागते देखा होगा, उसे पायदान से लटके डिब्बे के छत पे बैठे भारतीय रेलों के साथ प्रगति करते देखा होगा। कई बार मुझे लगता है कि भारतीय मनुष्य भारतीय रेलों से भी आगे है। आगे आगे मनुष्य बढ़ रहा है, पीछे पीछे रेल आ रही है। अगर इसी तरह रेल पीछे आती रही तो भारतीय मनुष्य के पास सिवाय बढ़ते रहने के कोई रास्ता नहीं रहेगा। बढ़ते रहो, रेल में सफर करते, दिन रात झगड़ते, रात भर जागते, बढ़ते रहो। रेल निशात सर्वभूतानाम। जो संयमी होते हैं वे रात भर जागते हैं। भारतीय रेलों की यही प्रगति है। जब तक एक्सीडेंट न हो हमें जागते रहना है। धन्यवाद। भारतीय रेलों की जो दुर्दशा थी, हम जो उस समय के साक्षी हैं, हम जानते हैं भारतीय रेल क्या था। अब काफी बदलाव आ चुका है, पर शरद जोशी जी ने अपने समय जो रेल की दुर्दशा थी उसकी एक कहानी बताई है, व्यंग किया है उस पर। चलिए, मुलाकात होगी अन्य कहानियों में। जय हिंद।